नमस्का दोस्तों, BLTX में आपका बहुत बहुत स्वागत है। यहाँ पे आपको फिल करना है नेमो का एक स्थापित समू है जो यहाँ निर्धारित करता है कि एक ही संजाल में विभिन उपकरणों के बीच डेटा को किस परकार पर सारित किया जाए अनिवारी रूप से यहाँ संयूजित उपकरणों को आपस में संचरण करने देता है। इक ही नेटवर्क में विभिन उपकरणों के बीच डेटा कैसे परसारित किया जाता है। अगला कोशन, कोशन नमबर 152 है इंटरनेट का स्टेंडर्ड प्रोटोकॉल है। इन में इसे कौन सा है दूस्तों तो राइत अंसर हो जाएगा ऑप्शन A, TCP IP इसका सही जोब इसका प्रियोग ब्योशाइट बनाने के लिए किया जाता है। अगला कोशन, कोशन नमबर 153 है निम्न में से कौन सी निम्न पावर लोकल एरिया वारलेस संचार तकनीक है। तो राइत अंसर ऑप्शन C हो जाएगा इथरनेट, इथरनेट लोकल एरिया नेटवर्क पर कार काव। अगला कोशन, कोशन नमबर 154 है दूस्तों, इंटरनेट में प्रोसेस टू प्रोसेस संचार के लिए निम्न में से कौन से प्रोटोकल प्रोग होते हैं। तो यहाँ पर राइत अंसर हो जाएगा अप्शन D, ट्रांस्पोर्ट लेयर प्रोटोकल। अगला कोशन, को अगला कोशन, कोशन नमबर 156 है, एक भौतिक इस्थान जैसे भवन, कारयले या घर में एक साथ जुड़े उपकरणों का एक संग्रा है, या छोटा सा बड़ा हो सकता है, छोटा या बड़ा हो सकता है जिसमें एक उप्यो करता के साथ एक ग्रह संजाल, होम नेटवर्क से लेकर एक कारयले या बिद्याले में हजारों उपकरणों के साथ उद्यम संजाल हो सकता है, इन में से आपको बताना है, तो राइट अंसर बनेगा दूस्तों, अप्सन A, लाइन, यहाँ पर राइट अंसर हो जाएगा, लोकल एरिया नेटवर्क, एक कम्प्योटर नेटव लेकल नवीन सेवा का सर्जान करने के लिए बहुत सेवां को सवंजित करता है, तो राइट अंसर ऑप्सन D हो जाएगा, मैसब, मैसब यहाँ पर राइट अंसर बनेगा दूस्तों, वेब विकास में एक मैसब एक वेब पेजिया वेब आपलीकेशन है, जो ग्राफिकल इं खोजी इंजन सर्च इंजन से समाधित है जोस्तों, अगला कोश्या, कोश्या नमबर 169 है, निम लिखित में से किस क्लाउड आधारी सुनचना में अनेक उप्योग करता हूँ वाले किसी एकल संगठन द्वारा अनन उप्योग करने का प्राउधान है, या किसी संगठन ती ओपेरा के बीच क्या समानता है, ये सभी क्या है, तो राइट आंसर हो जाएगा, ओप्शने विब बीचरक, विब ब्राउजर्स हैं दोस्तों, अगला कोश्या, कोश्या नमबर 161 है, इकॉमर्स, इलर्निंग, इबाइंकिंग, एम कॉमर्स, आधि निम लिखित में से कौन के संस्तापक है, तो राइट आंसर यहां पर बनेगा दूस्तों, ऑप्शन C, इंस्टाग्राम इसका राइट जवाब हो जाएगा, अगला कोश्या, कोश्या नमबर 162 है दूस्तों, यहां पर आपको फिल करना है, एक ऐसा उपकराण है, जो आने प्रोग्राम या उपकरा और संभावित रोप से छेती का करण बन सकता, उससे क्या कहते हैं, तो राइट आंसर आप्शन E हो जाएगा, हमला सता अटेक सर्फेस, नेक्स कोश्या नमबर 165 है, रेट टाम लिंसन को किसका सुरे दिया जाता है, तो राइट आंसर हो जाएगा, सबसे पहला इमेल भेज जिस से एक वाइरस आपके कंप्यूटर को संकमिट कर सकता है, तो राइट आंसर यहाँ पर बनेगा उप्शन B, प्रलीक और PDF संचिकाएं फाइल्स बनाना, उप्शन B यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, अगला कोशन, कोशन नमबर 167 है, इमेल प्राप्त करने के तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर, इस कोशन का उप्शन D, POP3, इसका राइट आंसर हो जाएगा, इमेल प्रोटोकॉल इमेल भेजने और प्राप्त करने की नियम और प्रक्रिया है, POP3 और IMAP4 प्रोटोकॉल का प्रयोग एक इमेल सर्वर से इमेल प्राप्त करने क लिए किया जाता है अगला कोशन कोश्या नमबर 168 है कम्प्यूटर विज्ञान में ASP का विस्तारित रूप क्या है तो राइत जवाब बनेगा option B आबेदन सिवा प्रदाता option D सक्री सिववक प्रस्ट option B और D दोनों option यहां पर राइत आंसर हो जाएगा दूस्तों अगला कोशन कोशन नमबर 179 है Microsoft Windows से समंधिक निम लिखिट में से किसमें बिभिन कार्यों का निस्पादन सामिल है जैसे प्रक्रियाओं का निर्धारा गति रोध का प्रबंधन और प्रक्रियाओं की समापती तो राइत जवाब भी हाँ पर बनेगा दूस्तों अगला कोशन कोशन नमबर 179 है इस प्रसीट में जटिल गड़नाओं को सिट करने का एक आसान तरीका क्या है तो राइत जवाब अप्सन दी हो जाएगा कोशन नमबर 179 है पावर पॉइंट में स्लाइड में हाइपर लिंक डालने की सॉटकेट कुंजी क्या है तो राइट आंसर ऑप्सन भी हो जाएगा Ctrl plus K इसका सही जोब बनेगा PowerPoint में slide में hyperlink डालने की shortcut कुंजी Ctrl plus K कुंजी होती है दोस्तो Option first दिया गया है Ctrl plus H यहाँ पर दोस्तों दिया गया है तो Ctrl plus H का यूज Find and Replace Option के लिए किया जाता है Ctrl A का यूज All content of page को Select करने के लिए किया जाता है अगला question Question number 172 है MS Word में एक character को आगे ले जाने के लिए किस keyboard की का उप्यूग किया जाता है तो यहाँ भी दोस्तों इस question का right answer बनेगा option D Right arrow Right arrow का प्रूग किया जाता है अगला question Question number 173 है Bookmark का उप्यूग MS Word में किया जाता है तो right job बनेगा option D यहाँ पर right answer हो जाएगा भविच में उलेक के लिए document में एक बिसिस्ट इस्थानिया टेक्स की पहचान करने के लिए Next question Question number 174 है Microsoft Excel में format penter को कई बार क्रमा नुशार उप्योग करने के लिए निम्न लिखित में से कौन सी क्रिया करने चाहिए तो right answer बनेगा option C format penter icon पर double click अगला question Question number 175 है Excel 2016 में column G और column H के भी तीन column डालने के लिए आप क्या करेंगे तो right answer बनेगा option B column H सेलेक्ट करेंगे और right click करेंगे तीन बार insert सेलेक्ट करेंगे अगला question Question number 174 है MS Excel 2016 में निम लिखित किस बिकल्प दोरा बिंडो को दू भागों में बाटा जा सकता है तो right answer बनेगा दोस्तों option C, view, बिंडो और इसलिप्ट अगला question Question number 177 है operating system सारी प्रक्रियाओं की सूचना कहां रखता है तो right answer option D हो जाएगा process table में option D, right answer बनेगा दोस्तों operating system process table में सारी प्रक्रियाओं की सूचना रखता है operating system process table के द्वारा resources को minus or control करता है tables हर process और resources के बारे में जानकारी श्टोर करने के लिए महात्पूर्ण data structure है अगला question question number 178 है Excel में data का default sun record है इनमें से कौन सा है तो right answer option ये हो जाएगा text left aligned और number right aligned अगला question question number 188 आपने अभी अभी बिंडोस 7 computer में जो disk संस्थापित की है उसमें नए खंड बनाने और disk को संरूपित format करने के लिए आपने उमलिकित में से किस साधन टूल का प्रियूग करेंगे तो right answer option C हो जाएगा disk management का question number 180 है दोस्तों यहाँ पर किस प्रकार के फाइल का extension dot byte होता है तो right answer हो जाएगा option D PC bytes फाइल का अगला question question number 181 है callisto MT, aerial और century बिंड प्रकार के क्या है तो right answer हो जाएगा option D यह font हैं दोस्तों next question question number 182 है निमन मेंसे कौन सा समूह MS Excel के insert type में मौजूद नहीं है निमन मेंसे तो right answer option B हो जाएगा अनुछेद इसका सही जवाब बनेगा अगला question question number 183 है निमन लिकित मेंसे कौन सा computer software program है जिसका उप्योग data संग्रहिट करने ब्योस्तित करने और हेर फियर के लिए किया जाता है तो right answer option B हो जाएगा Excel इसका right जवाब बनेगा अगला question question number 184 है Microsoft Excel के computer file को किस प्रकार नाम दिया जाता है तो right answer हो जाएगा option B .xls अगला question question number 185 है mouse, display, sound network और keyboard की setting को Microsoft Windows के किस श्रक्सन में बदला जा सकता है तो right answer option B हो जाएगा control panel इसका right answer बनेगा question number 186 है दोस्तों Windows 10 को पहले एक पूरवाव लोकन के रूप में निमलिखित में से किस दिन जारी किया गया था तो right जवाव बनेगा option C 1. October 2014 को इसका right answer बनेगा अगला question question number अगला है 187 MS Office है समंदिश question number तो यहाँ पे दुस्तों question number 187 है Windows 10 operating system में file explorer में file या folder की खोज के लिए निमन में से count C shortcut कुजी का उप्योग किया जाता है तो right answer option B हो जाएगा F3 यहाँ पे right जवाव बनेगा F3 अगला question question number 188 है दोस्तों MS Word 2016 में default रूप से drop का लेटर या अक्षर की उचाई कहां तक होती है तो right जवाव आपको देना है दोस्तों तो यहाँ पे दोस्तों right answer हो जाएगा option A paragraph में तीन लाइन तक आपको ध्यान में रखना है अगला question question number 189 है दोस्तों ab salute cell reference चुने तो right answer यहाँ पे बनेगा दोस्तों इस question का option B इसका सही जवाब हो जाएगा अगला question question number 190 है Microsoft Word में gutter margin set करने के लिए निम लिखित इस्थितियों में से काउँ सा gutter position box में उपलब्ध है तो right जवाब यहाँ पर हो जाएगा दोस्तों option B left and top option B right जवाब बनेगा अगला question question number 191 है Microsoft Excel में निम लिखित सेल प्रारूपों में से कौन सा exponential data के लिए उप्यूग किया जाना चाहिए तो right जवाब option C हो जाएगा scientific इसका right answer बनेगा अगला question question number 192 है Microsoft Excel में merge एक रॉस भी कल्प क्या करता है तो right जवाब यहाँ पर बनेगा दोस्तों option B इसका right answer हो जाएगा जब एक multi row range select किया जाता है तो यह command प्रत्य रो के लिए multiple merge सिलका निर्माड करता है option B राइट जवाब हो जाएगा next question question number 193 है Excel sheets word processors web processors किस प्रकार के उधारान है आपको बताना है तो right जवाब यहाँ पर बनेगा दोस्तों option B application program है question number 194 है Excel में सभी फार्मूला निम लिखित के साथ सुरू होते है तो right जवाब हो जाएगा option A बराबर का चिन अगला question question number 195 है निम लिखित में से Microsoft Word का कौन सा विउ टेक्स दिखता है जैसे या header और footer के बिना printed format में दिखाई देता है तो right answer option B हो जाएगा draft view में question number अगला है 195 Microsoft Excel में auto filter विखल्प के समन में निम लिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है इन में से तो right जवाब बनेगा option B आप एक समय में data के एक column पर एक filter set कर सकते है option B यहाँ पर right जवाब हो जाएगा question number 197 है Microsoft Word फाइल में किलिबोर्ड की समगरी को पेस्ट करने के लिए कि shortcut की का प्रिव किया जाता है तो right answer हो जाएगा हाँ पर option B control प्लस V का अगला question question number 198 है जब Microsoft Excel worksheet के प्रकोस्टों sales में संख्याय प्रविष्ट की जाती है तो वे पूरू निर्धारित इस्थिती by default द्वारा होती है तो right answer बनेगा यहाँ पर दोस्तों इस question का option C दाइं और संडेकित होती है next question question number 199 है Microsoft Word में आप किसका chain करके पूरू निर्धारित उपांत बहुस्थाओ margin settings को अनकूलित customize कर सकते हैं या चुन सकते हैं तो right जवाब बनेगा दूस्तों यहाँ पर option A layout margins यहाँ पर right answer हो जाएगा अगला question question number 200 है Microsoft PowerPoint 2016 में slide पर दिखाई देने वाली सभी समगरियों के लिए formatting, positioning और placeholder box नहीं थोते हैं तो right जवाब बनेगा option D slide master इसका right job हो जाएगा दूस्तों यदि आपको class पसंद आ रही तो class को जाद़ जाद़ लाइक और share करते रहे हैं दूस्तों यदि आपको चैनल पर ना है तो चैनल को subscribe भी कीजिए दूस्तों दूस्तों आज की इस class में बस इतना ही मिलते हैं next class में तब तक लिए नमस्कार जाएं धन्यवाद